रेडोक्स रksomक के पाट डू मैं आपका स्वागत है पीछले पाट में पीछले विडियो में हम आपको दिखा था और रेलोक्स का डिक्पिर्शन देखा आज हम चर्चा करते हैं ओक्सीडेशन नंबर की जब हम उसके डेफिनेशन को बढ़ रहे थे ओक्सीडेशन एडेक्शन का तो उसमें बढ़े थे ओक्सीकरण संख्या में प्रधी की क्रिया को भी ओक्सीकरण कहते और ऑक्सीकरन संख्या में कमी की क्रिया को अप्राम करते हैं तो आज हमारा है वही ऑक्सीकरन संख्या जोरा सा हम ऑक्सीकरन संख्य की उपर एक विचार करें ऑक्सीकरन की परिभाशा इससे भी निकल सकती है और सी डेशन और सी अधिस यानी ऑप सीजन का एडिस तरह से अगर हम देखें तो ऑक्सिडेशन सब्द का अर्थ हा ऑक्सिजन का एडिस अब ऑक्सिकरण संथा क्या है इसके लिए इस एक्जाम्पल सो हम सुरू करते हैं कि अधे सपोच कीजे एक जोगिक के लिएक है के इसी एल पो थिरी के इसी इस परमानु नहीं है और ऑक्सिजन के तीन परमानु है यह सब बिल्कर और पोतासियum ट्रोरीट जोगिक का एक अनुकानित मांगाता है अगर किशी प्रत्रिया से हम इसके प्रमानों जो बंधीत हैं उसको अलग करने पर उसको अलग करने पर उसको अलग करने के बाद जो उस पर आवेश उपन होगा जाहन से सुनें अनुकोई शेव परमानों को प्रिठत करने पर उस पर उत्पन आवेश को अब सब पोच किजी के लाया हो पलस X, CL लाया हो माइनस Y और O लाया हो माइनस J तो यह पलस X, Y, माइनस Y, माइनस J, यह ओक्सी करन संख्या कहलाएगी X की आक्सी करन, K की आक्सी करन संख्या के CL की आक्सी करन संख्या के CL की आक्सी करन संख्या इसमें और इसमें जिस अनुसी प्रिठत हुआ है उसमें कहले है तिस तरह से किसी एक तत्व के प्रमानों की आक्सी करन संख्या नियत हो जो रहे नहीं खुछ के नियंद पहुते हैं जिसके निय अकते हैं उसको हम देहेंगे, लेकिन नियद हो यह आवशक्नी अनुः को दिर्भर करता है फिर सेख बार आनुः षेत प्रमाणू, प्रित्धक करने तर्मानों परकुत्पन आविश को ओक्सी करन संख्या करते हैं, तो हम ओक्सी करन संख्या को निकालने की विधी लिए, कुछ विधी है जिसे हमें ध्यान में रखना होता है, सब से पहले रूल फर्स्ट इसे हमें ध्वान में रखना होगा पहला क्योता है मुक्त अवस्था में यही कोई तत्य मुक्त अवस्था का वितरह क्या है वह किसी अनुमें नहीं है अकेला सिंगा वस्थक्तों में है तो मुक्त अवस्था में सभी तत्यों के परमानुवों की प्रुष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् अपरूप की ऑक्सीकरन संख्या सुने गोगे अब सवाल यह उसका है अपरूप कहते कि इसको है नाम से अपरूप इसे थोड़ा और दूसरे रूपने कहिए पहरूप एक तत्यों यादि भिन-भिन रूप में बहुत रूप में पया जा रहा हो तो प्रतीक रूप को उस तत स्रुप से अलग करके पढ़ें लेकिन ध्यान में रखना है अपरूप की ऑक्सीकरन संख्या सुने होते हैं अब जैसे अगर पूछा जाए कारवन का ऑक्सीडेशन नंबर वह इन पर ऑक्सीडेशन नंबर ग्रेफाइट में घ्रेफाइट का अपरूप है इसमें सुन दाम अपर जाएक और है जब सुनने होता है अपर संख्या सुनने होती है वह समनाभी किये अनु समझना पर लेगा अनु समनाभी किये हो मोन्यू कि लिए इसकार है एक ही जैसा फोपोशाइकलिक लोगस बहुत दरसे जरसे होगा तो इसकार होता है एक ही जैसा और हेट्रो बीशन हेट्रो निक्लिया एक इजांपल देखिए इस से पता सकता है हो सब्सक्राइब हो 2, 3, 2, 3, 4, 6, 5, 6, 6, 7, 8 इसमें देखिये ओस्ट्यों के दो एटम मिलकर औकसिजन के एक अनु से और मान्किया है ओजोन में ऑकसिजन के तीन एटम है हाइड्योजन में सद्रिश्च परमानु से बने अनु को कहते हैं होमोनियोटिशन अब इसमें देखे इसका एक्जामपल जैसे H2O जल एक्स्ट्रीपी ओ फूर तो इसमें डिफेरंस एटम है एच है ओ है एच है पी है ओ है तो हमने भी कहा होमोनियोकेलियर मोलेकुल में प्रमानु की ओक्षीकरम संख्यास शुक्षन ने पुरती है अर्था इस सब में अगर देखा गाए ओडू का ऑक्षीडिशन नमबर ओडू में फो का उयन सुझए ओर तरी में को कई है ओ धू में एच का उयन सुझए पी-बिफोर में पी जिए और एस एट में एस का उयन सुझए अब देखिए इक्सेक ऊरा सोशाओ भी कभी-कभी ऐसे कोशन में पूछता है गंदग का अनुष्टर क्या होता है यह 5 और पॉस्पोरस का होता है पीपो इस प्रकार से हम देखते हैं देखें कि हो मुक्तबस्था में जीडो अपरोप में जीडो और होमोनुपलियर में जीडो इस तरह से आइसी कर सकते हैं मुखतबस एफ एच शुने एफ फिरियेटम एफ एलोट्राफ्स और एच होमोनुपलियर में सुने दूँँ अब हम देखते हैं एक परवानरी आयल अलगर है एक परवानवी कर्थात आयल एक ही परमानुप से बना उसमें भी देखिए अलग अलग परमानुपलियर में इसमें एक ही परमानुपलियर में लेकर इसमें देखते हैं FE++, FE++, C++, MINUS, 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 CL-, O-, MINUS, MINUS एक ही प्रमालों के आया है और आप इसको देखिए इसमें क्या रेकते हैं एक ही तत्तो है S, E, S, E और इसमें S, O, 4 में दो तत्यो के हिटम है S, O तो हम यह नहीं कहा कि एक ही तत्यो के प्रमावनों की ऑक्सिकरन संख्याओ उस पर उपस्थित आविश की संख्याओ इसका उक्सिरेशन नूमर कुछा जाएगा तो पलस चू इसका Oxidation Number, Plus T, इसका Minus 4, सीर का Minus 1, इसका Minus 2, तो यह था हमारा कि मुफ्त अवस्था में सुने, Homonuclear सुन, Allotrophs है तो सुन, और एक ही परमानू के बने आयन है, तो सुन देखा है, अब इसके बार हम देखते हैं, Chlorine की Oxidation, कुछ तब तो जिसकी चर्चा हमें लिए, कि कुछ तब तो ऐसे होते हैं, जो एक Fixed Oxidation Number रखते हैं, तो सबसे पहले हम उसमें देखते हैं, Chlorine सबसे उच्य विद्युत तरिनात मतब्त, आबर साणी का सबसे जो उच्य विद्युत तरिनात मतब्त है Chlorine, उसका Oxidation Numbers, Chlorine का Oxidation Numbers, क्याल रखना हमको, Minus 1, किसी भी तंतो में Chlorine का Oxidation Numbers, Minus 1 होता है, विश्के बाद Hydrogen का Oxidation Numbers, Hydrogen का Oxidation Numbers, Generally Plus 1, Generally, लेके धातों के Hydride में परंद, धातों के Hydride में, Minus 1, धातों के Hydride में यह होता है, Minus 1, और जिनरली ऐसे होता है, पलस एक, तो धातों के Hydride जैसे, Sodium Hydride, Calcium Hydride, CH2, तो इसमें इसका Oxidation Numbers, माइनस एक, इसमें माइनस दो, माइनस दो, हमने इसलिए लिखा है, दो और है, 1H का Minus 1 ही होगा, लेके उसमें हमें लिखा, Minus 2Q की 2H है, इस प्रकार से धान में रखना है, H का Oxidation, H3PO4 में पूछा गया, और CAH2 में पूछा गया, इसमें नाम होता है, Calcium Hydride, जिक्र किया था हमने, जिसमें IDE लगा हो, Hydride Ion, H- माइनस उता है, IDE हो, AT हो, तो वह निगेटिव चार्ज, रेडिकल दो लागा है, H3PO4 इसमें Hydrogen का Oxidation No.1, तीन के लिए प्रस तीन, तो Hydrogen का Oxidation No.2 की सम्हावना क्या बनती है, प्रस एक की भी और माइनस एक की भी, लेकिन, ख्लोरीन का Oxidation No.3 है, और वह है, माइनस एक, अब उसके बाद हम देखते हैं, Oxygen का, Oxygen का, बहुत बहुत ध्मांद्रेग माँता है, Oxygen का Oxidation No.3, Oxygen का कोई लागा, समान्यता माइनस एक हो, समान्यता अर्था, समन्नी इसली में माइनस एक हो, विशेश चीद हो की, तो बतलते रहें, समान्यता के बाद विशेश तर, तो विशेश तर है, कब, जब यह, फरक्साइड में अगी है, पॉर उक्साइड में, पुरा साथे हैं, H2O2, Hydrogen poroxide, por Consee को, हम ऐसे भी समझ सकते हैं, फरक्साइड, Oxygen poroxygen, Oxide poroxide, हम आगे पर ऑक्साइड के बारे में इसका फूरीन ऑक्साइड में बहुत चीजान रखना है ऑक्साइड का ऐक्साइड है इसका गलब नाम हो क्योंकि फ्लोरीन ऑक्साइड से पूर अलको निगाटिव है इसलिए इसका नाम लिखना रहो तो हम लिखेंगे ऑक्सीजन फ्लोराइड हो यह नीगेटिभी पार्ट्स है, और यह हो गया, इस बार पॉटिटिव पार्ट्स इसलिए F2O को क्लोरिण और आक्साइड लिखना गल्त है चुकि ऑक्साइड कहने से ऑक्सीजन हो जाता निगेटिव पार्ट्स लेगने यहां ऑक्सीजन पॉजिटिव पार्ट्स है इसके इसको लिखना परेगा जब अमोलेकुलार्ट फर्मुला जो हम लिखते हैं जनरली इसको एक्टू अनोलिकर कैसे लिखा जाता है वो शूपर ऑक्साइड में इसका होता है माइनस हाफ तो यह है हमारा यानि ऑक्सीजन शूपर ऑक्साइड में जैसे देखे के को टू यह का फलसी कुगा इसका होगा माइनस एक तो दू के लिए माइनस एक हुआ जो एक के लिए इतना हो जाएगा माइनस हाफ तो हमें ध्यां में रखना हो है ऑक्सीजन का ऑक्सीजन नमबर माइनस दो ही है माइनस एक भी है पलस टू भी है माइनस हाफ ही है हाइडोजन का ऑक्सीजन नमबर पल गुरुफफ़स्ट के धातू को चार धातू के गुरुफफ़स्ट में हैं हाइडोजन, लिथियम, सूरियम, कोटासियम, हुवीडियम, सीजियम, फ्रांसियम, इसमें हाइडोजन को छोड़ दिया जाए तो सब के सब धातू है तो हाइडोजन को रखा जरूर गया है चार धातू में लेकर हाइडोजन धातू नहीं है छार धातू के बर्गे में रखा गया है शुरुवाती समय में hydrogen आबर्वस्ताजनी में इधर अपनी बर्ग की तलास के लिए घर की तलास के लिए घटक रहा था तब उसे बर्ग साथ ए में रखा गया hydrogen के साथ तो कभी रखा गया सार धातू के साथ इसलिए सुनुवाती दौर में hydrogen को आवारा तब तो भी कहा जाता था कद्यान में रखना है वर्गेक के तप्तों को में hydrogen अधातु है बाकी सब धातु है और वही कहलाते है शार अधातु और इनिक्या इनिका ऑक्सिडेशन नंबर होता है पर अधियुम का उक्सिडेशन कि एक भी कि दूध शार ये मिर्दा धातु यह सब इनके ऑक्सिडेशन नुमर होते हैं उसको तो शार ये मिर्दा धातु की operated रस दो चार धातु की ऑकशीकरम संख्या पला से is oxygen की oxygen caranid-, minus 2 याद रखना है हमको वीशेष परिश्टाइतिया क्या थी oxygen chloride में superoxide में hy oxygen PAROCKZRE वाकी तो वाक्षी तो वीशेष इस्ष्थितिया थी इनको ख्याल में रखना हुका और अब इसके बाद दो और उल्मिशन किसी अनु के सावी पर्मानों की ओक्षी करनसंधना का योग शुन्य रोता है किसी अनु के सारे पर्मान अब जैसे केमन उ 강 इसमें क का ऑक्षिडेशन नुबर और चाह्त हो ओक्षीजन की ऑक्षिडेशन नम्बर का योग योग चुन होना होता है तो अब सुचिए का होता है पला से हमें कहाँ यूज्व ऐका होता है माइनस भू होटा है माइनस 8 अब इसको हम आरा लेते हैं पलस एक्स तो एक प्रफ़ एक्स माइनस आट बरावर जी रो एक्स माइनस ऋप्रववर एक्स बरावर साथ, अर्था, के-म-न-ो कोर में, मन का उक्सिदेशन नूबर पह गया, साथ, इच्छ और एक्जाम्पल देखते हैं, अगर हमसे पुछा जाता है, है एक्स क्यू एस कोर में, है एक सिस्टाइश देंस का है मैं अच्पी एस एक सब्सक्राइब है तो फिर देखिए एक के लिए प्लस एक दो है तो इसका माइनस इग इसको एक स्मानिए प्लस अर्थात की कहने का अभिप्राय है कि एक अनुव के तमाम परमानु जो हैं उनके ऑक्सिकरन संख्या का यह सुन्य होता है इसके बाद अंतिम बिन्दू जो इसका अधिमान में रखना है वह यह है कि जैसे अगर हमसे उच्छा जाए एसके तफ्तों का इसके आप इसमें एक्टम को अदर करें तो सब के ऑक्सिकरन संख्या का यूग आवेस के बढ़ा हो अब इसका अगर रेखिये क्या होगा उसके पहले oxygen का होता हो माइनस गो 4 के रहे हो गया माइनस 8 इसको x मांते हैं तो x पलस माइनस 8 बराबर इस बार 0 नहीं लिखेंगे ये कि माइनस तो चाहें श्राइज माइनस दो लेकि के एकस से माइनस और बूआ माइनस वू मेगा हello gorst एकस बि्लावर माइनस एकस रावर माइनस रिक्स अरथा है चाहर का उक्सिडेशन नंबर मक्त ऑष़् दो गया माइनस चोड तो इस दरीके से हमें ध्यान में रखना है oxygen नंबर के से जूरे यह प्रवों कुशुत्र एक बार में फिर से आपको पता दो पहरी बाद खिरी अवस्था में सुनने मुट अवस्था में जब हो तो सुनने उसके बाद अलोट्रॉप्स अवस्था में हो तो सुनने हाइडोज अक्सिजन का माइनस दो माइनस एक पलस एक पलस दो और माइनस आप फिर ऑक्सिजन भी सबसे ज्यादा जो मुझको ज्यान में रखना है इसके लिए इसके बाद कहा चारधातू नहीं गुरूप फरस्ट एक पलस एक गुरूप टूप ऐसंग भी कम सिगुमा सिग मोलेकुल फूए को जी रोओ अशीमा कुई है राबड़ तो ऐसने अधार से हम ऑक्सिदेश्वन निमबर प हैसा आखो सकते söब्यादों कर सकते पर आपको यह विग्रियाब हो रही है तो उसमें ऑक्सिकरन संख्या के आधार पर अगर इस फोन को डिफाइन करणा है तो शब से पहले मुझे ऑक्सिदेशन नमबर लिखना परेगा सब का और देखना परेगा बायदाएं कि इसमें कौन सा किस तक्तों की ऑक्सिकरन संख्य नामें कमी हो रही है अब उस फुरांसा चर्चाय और करें हूं ओक्सिदेशन नमबर जो महत्म ओक्सिदेशन नमबर रोता है किसी तक्तों का किसी तक्तों का रिडा सीमुम ऑक्सिदेशिन मरावर क्या नंबर तो तो आमक्सिदेशन नंबर क्या हो सकता है कारवन भर गए 4 एक अब इशी को अब लोग 14 कहते हैं हमेश्वे देखना है चार एश तो कारवन का तो maximum oxidation state पलस 4 तक जाएगा पलस 4 से कम हो सकता है पलस 3 पलस 2 1 0-1 इसमें हो सकता है लेकिन और minimum maximum तो समझ गए minimum कि यूणत्म धादू का जो Oxidation नंबर है यूणत्म धाटू का Oxidation नंबर बरावर जीरो और अधादू का Oxidation नंबर बदावर होगा है बर कि संख्या घटेया कि खे बरकि संख्या मेंसे तो ग्रूफ संख्या माइनस आठ यह हमादा हो गया अधात उत्पी मिनिमम ऑक्षी करन शम्या जैसे आब सुचे की ऑक्सीजन का है तो ऑक्सीजन का जो मिनिममम एक्षीडेश्या नमर आप्सीजन बहुंद अभी बहुत शोला होए है अब हम यह जो फरमुला योज करेंगे वह सोल से नहीं करें इसको शुरू में यानि इस प्रकार से जरूं लोग इते थे 1 is 2, 2 is 2, 2 p 6, 2 p 4, तो oxygen 6 एका तब तो, इसका 6 एका, तब यह हो गया छो, इसको अगे हमको oxygen का oxidation नमर मुंतम oxidation मंबर क्या होगा, तो बरग संख्या, यानि छे अगटे आ बरावर माइनस गोग अब oxidation, oxygen का oxidation नमर माइनस दू से कम नहीं होगा, माइनस दू से जादा हो सकता है, माइनस एक, इस तरह से होगा, फिर इसी तरह से देखिए, अगर हम बात करें, मैगनेश्यम का, मैगनेश्यम पर यह दो कात्त हो है, तो इसका जो maximum oxidation नमर है, वह जाएगा, मैगनेश्यम धातु है चुकी, इसलिए minimum इसका आगा सुन, धातु अगर हो, धातु की भचान अबने बताया होखा पीछे, अम लास्ट में लगा हो, धातु अगर है, तो maximum oxidation नमर रावर ग्रूप नमर, लेकिन ग्रूप नमर किस तरह से, वन, ए, सेकंड, ए, थाड, ए, इस तरहाले का, अब ऐसलिए, एक, दो, ती, चार, पांशो, साथ, आपनो, तसे, गारा, बारा, तेरह, जो दबदर, सुल, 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 साथ, अठारा बाला जो भी है, इस रूप मेंने, तो उसकी चर्चा हम लोग विशे रूप से, परियो और अब जाहरा के बारा में बुलका ग्रेविशिन के जयागजा, जाहरो, जाहरो